ये सब्सक्राइब अब्रीवान है टेश एर एंड टोड़ी गना टॉक अबाउट दी लेटेस्ट रूलीजड वैब सीरीज कॉल्ड लोकी और आज हम इसके सीजन टू एपिसूड फूर्थ के बारे में बात करने जा रहे हैं थोड़े बहुत चेंजेज हुए हैं एक तो इस कहानी की में स्टोरी लाइन की तरफ जिसकी शुरुवात में समय के अंत वाला सीन दिखाया जाता है जहां पर लास्ट एपिसूड में सिल्वी ने रवोना रैंसलेयर को भेज दिया था उसके पास वक्त मिस मिनिट भी होती है जो की बताती है कि ऐसा राज में बताने वाली हुँ जिसे जानकर तुम्हें गुसा तो आएगा मगर जानना जरूरी भी है एक लिजिन क्रियेट किया जाता है जहां पर छोटे वाले प्रोटोटाइब में हम देख पाते हैं कि इस वक्त यानि कि जो समय का अंत होता है हो ही रिमीन के साथ में रवोना रैंसलेयर भी होती है तो अगेन कुछ टास्क प्रफॉर्म करके वापिस से इसकी बॉडी में से लाया जा सकता है इस बात के लिए हुई रिमीन रवोना को बहुत सारी शाबासी देता है और कहता है कि तुम अब टीवी में जाओ मैं थोड़ी दिर बाद आऊंगा जैसी वह जाती है तो वह मि रवोना रैंसलेयर भी एक थी अब सीन वापिस से प्रिजन टाइम में शिफ्ट होता है जहां पर रवोना अपने यादों का बदला अब हुई रिबीन से लेना चाहती थी क्योंकि शास्वत समय रेखा पर उसकी बी एक जिंदगी थी जो कि उससे चीन ली गई थी विक्ट पीछे से मोबियस और लोकी आ जाते हैं और बताते हैं कि तुम्हें एक प्रॉब्लम को सॉल्फ करना है जिसका नाम है टैंपरल लूम वो धीरी-दीरे खत्म होने की कगार पर है अगर हमने जल्दी नहीं करी तो अल्मोस्ट ब्रम्हांडी खत्म हो जाएगा तो यह से भी भागते पहुँचते हैं ओभी के पास में ओभी बताता है कि आप वही हैं मिस्टर विक्टर टाइमली जिनकी मदद से मैंने इस पूरे टीवी के अंदर सारी मशीने बनाई इनफाक्ट यह गाइडबुक भी लिखी और विक्टर जिसके पास में ऑलरीडी टीवी की प्रस हो चुके थे और अपनी अपनी बुक्स में एक दूसरे का ओटोग्राफ चाते थे तभी केसी बताता है कि हमारे पास में वक्त बहुत कम है इन्हें प्रेजंट कंडीशन दिखानी होगी यहां पर ओभी ने एक छोटा सा प्रोटोटाइप बनाया था बड़े वाले पर लूम का अब इसमें करना यह था है कि एक शक्स को स्पेस जैकेट पहन कर भागते वे जाना है और लूम के सेंटर में लगा जो डिवाइस है उसमें यह एक्स्ट्रेक्टर फिट करना है सामने वाली रिंग्स पर क्योंकि रिंग्स इस वक्त इन सभी ब्रांचिस का लू होने लगेगा और फिर इस मुसीबत को ठीक किया जा सकता है मगर प्रॉब्लम यह थी कि शटर के ओपन होने के बाद में जब टैंपरल लूम के सेंटर तक पहुंचा जाएगा तो वहां पर रेडियेशन बहुत जादा है लास्ट टाइम जब मोबियस ने वहां तक जाने की के खाकर आते हैं जिस पर सिल्वी को बहुत गुस्सा आ जाता है वह कहती एक तो पुरी दुनिया तबाँ होने वाली है और तुम्हें के खाना है विचारे को बहुत बुरा बला सुनाया जाता है लेकिन अब वह करे भी क्या के नयान है खाया उसने और लाइम पाई उसकी बन चुकी थी लास्ट एपिसूड में उसने बताया था जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है सेल में जाएं इस बार इंटेरोगेशन के लिए पहुंचती है वह भी अपने कमांडर डॉक्स के पास में और बोलती है अब टीवी एक खत्म होने के कगार पर है मगर मैं जानती था मगर इस बार तुमने पूरी बड़ी बड़ी टाइम लाइंस में मिलियंस एंड बिलियंस पीपल को खत्म करके बहुत पूरा काम किया है मगर अभी भी कुछ बिगड़ा नहीं है इस टीवी को बचाया जा सकता है जिस पर डॉक्स कहती है कि मुझे सूचने का थोड़ा वक्त चाहिए इसके साथ में डी नाइन टीवी होता है जो कि लास्ट एपिसोड में मैंने थोड़ा सा गलत बोल दिया था खैर सिल्वी जो उस वक्त वहां से निकल चुकी थी वह खुदी चलते गलती से फूड सेक्शन यानि की पाई वाले कैफेटेरिया में आ जाती है ल दोनों खुद भी इस पूरी टीवी को मैनेज कर सकते थे और दूसरा यह कि प्रेजन टाइम में इनके पास विक्टर टाइमली है वह इस वक्त हुई रिमीन्स बना नहीं है अगर उसे मारेंगे तो फिर उसके बाकी के वेरियंट भी आने लगेंगे तो यह गलती करनी ही न मिला तो अगर उसे आज ही मार दिया जाए तो वह कभी अपने दूसरे वेरियंटों से मिलेगा ही नहीं और सारी प्रॉब्लम स्टार्ट होगी ही नहीं सीन शिफ्ट होता है चेंबर में जहां सारे के सारे कैदी मौजूद थे और यहां पहुंच जाती है रवोना रेंसलेय मिलकर इस टीवी को खत्म करके खुद ही अपने आपको राजगदी बनाकर मिलब राजाशाही ठांट चलाना चाते हैं तो वो इनके साथ मिलने से मना कर देती है और अपने बाकी लोगों को भी ऐसा करने के लिए मना कर देती है मगर हमारा ब्रैड वुल्फ जो की अपनी ही दिखाया तो नहीं जाता है कि कैसे में घराब हो गया बट हां साउंड एफेक्ट्स आ रहे थे कि वह सभी पिचक कर फूट चुके हैं और हर एक की लाशे बापस में मिक्स हो चुकी उनका मिक्सर ग्राइंडर हो चुका है विक्टर टाइम ली जिसके पास में उसकी अभी उमीद की रहा नजर आती है लेकिन मिस मिनिट थी जोकी इनका पीछा ही नहीं छोड़ रही थी कोई भी कोड कोई भी दर्वाजा या फिर किसी भी मशीन का एक्सेस इन्हें नहीं दे रही थी इस वज़े से सारे टैम बैट भी खराब हो चुके थे तो यहां पर ओभी का कह टैम से आया था जिसने होट चॉकलेट की कोई मशीन देखी नहीं थी तो उसे देखनी की इच्छा जाहिर करता है जहां पर दी नाइंटी उसे वह मशीन दिखाने के लिए लेकर जाता है पहली बार मशीन से निकलती होट चॉकलेट को देखकर विक्टर बहुत ही जधा करने की कोशिश कर रहे थे इसी वक्त इनके पास खबर आती है कि विक्टर तो गयाब हो चुका है अब ना जाने वह कहां गया लोकी भी इस बात को देखकर हैरान था कि यहां पर ब्रून स्टिक तो पड़ी है मगर किसी ने विक्टर को जान से मारा नहीं इसका मतलब जिसन सारे में कुछ मालूम ही नहीं में वैल से शिफ्ट होता है टैंपर लूम में जहां पर बहुत बड़ी तबाही आने वाली है यानि की सारी एक्स्ट्रा ब्रांचेस टाइम की निकल चुकी है और हर कोई उसे ठीक करने में लगा है अब अगर आपने सीजन सेकेंड का एपिस इसलिए जुकाडवगाड लगा के उसने लिफ्ट को फिर से चालू कर लिया और जो पुराना वाला लोकी था जब उसने सिल्वी को देखा अब उससे होना तो ब्रून था ही लेकिन इस पास्ट वाले की पीछे प्रेजंट वाला लोकी आ चुका था जो कि उसे ब्रून कर देता है और वहां जो कॉल आ रहा था वो था उबी का वो कहता है इतनी दीर होगी अभी तक तुमने विक्टर को ढूंडा नहीं जल्दी से लेकर आओ क्योंकि धीरी-धीरी करके रीडियेशन बहुत जादा फैलता जा रहा है इसका मतलब यह कि जो बंदा सूट पैन कर उस त सदला लेना होगा तो मैंसा नहीं कर सकते अब सब कुछ खत्म हो जाएगा लेकिन तब तक सिल्वी और लुकी वहां तक पहुंच चुके थे उन्होंने वहां की लाइट्स बंद कर दी थी और जब एक्सवाइव उनसे लड़ने के लिए जाता है तो सिल्वी उसका मैंड मै कर देता है और यह लोग विक्टर को लेकर पहुंचते हैं सीधा टैंपरल लूम जहां का रीडियेशन इस वक्त टॉप नौच था अब सवाल यह खड़ा होता है कि वहां तक यानि की हाथ उटाता है लेकिन विक्टर कहता है यह सारी चीज़े मुझ से ही जोड़ी हैं मेरे टीवी को है जिसकी जरूरत इन सभी लोगों को है वो तो गयब हो गया रीडियेशन ने उसकी ऐसी की तैसी कर दी तो बाकी लोग वहां तक कैसे पहुंचेंगे और देखते ही देखते वहां पर एक जोड़दार का ब्लास्ट होता है और अपनी मौत को यह सभी खड़े होक अपनी आँखों से देखने लगते हैं और एपिसोड यहीं पर खतम हो जाता है अब मेरी त्योरी क्या कहती है कि विक्टर ने चो अपना च्छोटा वाला गैजट लगाया था टाइम पोर्टल या फिर जैसे स्पेस ट्रेवल जैट भी कह सकते हैं उसकी मदद से उसने पोर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में